तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही tasty badam milk shake की रेसिपी। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है दो कप फुल क्रीम मिल्क। इसको कढ़ाई में डाल देते हैं। अब हम गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे और इसमें उबाल आने देंगे। जैसे ही इसमें उबाल आ जाए, हम इसको दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे ताकि ये हल्का गाढ़ा हो जाए। तो जब तक मिल्क पकता है, हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो अब मैंने यहाँ पर लिए हैं दस से पंद्रह बादाम, जिन्हें हमने रात भर के लिए भिगो दिया था। बादाम अच्छे से फूल चुके हैं। अब हम इनके छिलके को इस तरीके से निकाल देंगे। तो दोस्तों, आप चाहें तो इन्हें एक घंटे के लिए गर्म पानी में भिगो कर भी रख सकते हैं, इससे भी इसके छिलके निकल जाते हैं। लेकिन इस तरीके से बादाम अच्छे से फूल जाते हैं। तो इसी तरीके से हम सारे बादाम छील लेंगे। तो हमने सारे बादाम छील लिए हैं। अब मैंने यहाँ पर लिया है मिक्सिंग जार। बादाम को हम इसमें डाल देते हैं। इसी के साथ इसमें दो से तीन टेबल स्पून मिल्क डाल देंगे और बादाम को एकदम बारीक पीस लेंगे। तो दोस्तों, बादाम को हमें एकदम बारीक ही पीसना है। तो हमने बादाम को पीस लिया है, आप देख सकते हैं एकदम बारीक पीसा है। अब हम इसे साइड में रख देते हैं। अब मैंने यहाँ पर लिए एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर, ये मैंने वनीला फ्लेवर का लिया है। इसी के साथ इसमें दो टेबल स्पून मिल्क डाल देंगे। अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर हमें मिल्क को ठंडा लेना है। ठंडे मिल्क में जब आप कस्टर्ड को मिक्स करेंगे तो इसमें लम्स नहीं पड़ेंगे। तो हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो दोस्तों, badam milk shake को बनाना बहुत ही आसान है और बहुत कम समय बन के तैयार हो जाता है। तो मिल्क को पकते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। मिल्क पहले से काफ़ी गाढ़ा हो गया है। अब हमने जो बादाम का पेस्ट बना के रखा है उसको डाल देते हैं। तो पूरा पेस्ट डाल देंगे हम इसमें। अब इसको अच्छे से मिला लेते हैं और इसको एक से दो मिनट तक और पका लेंगे। फ्लेम को यहाँ पर मीडियम ही रखेंगे। तो दोस्तों, जब आप इसे इस तरीके से बनाएंगे तो चाहे बच्चे हों चाहे बड़े, सभी को ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो पकाते हुए दो मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें तीन से चार चम्मच चीनी डाल देंगे। तो मीठा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसको भी अच्छे से मिला लेते हैं। तो चीनी भी अच्छे से घुल चुकी है। अब इसके स्वाद को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए हम इसमें डालेंगे केसर। तो आठ से दस केसर के धागे हम इसमें डाल देते हैं। इससे कलर भी अच्छा आएगा और इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। इसको भी अच्छे से मिला लेते हैं। तो दोस्तों, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो बिना केसर के भी इसे बना सकते हैं। तो हमने इसको अच्छे से मिला लिया है। अब हमने जो कस्टर्ड घोल के रखा था उसको डाल देते हैं। फ्लेम को अभी यहाँ पे लो कर देंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो दोस्तों, जब आप कस्टर्ड डालिएगा तो इसको लगातार चलाते रहिएगा, क्योंकि कस्टर्ड बहुत जल्दी गाढ़ा होने लगता है। तो हमने इसको अच्छे से मिला लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देते हैं और इसको एक से दो मिनट तक और पकने देंगे। अब मैंने यहाँ पर सात से आठ पिस्ता और चार से पाँच बादाम लिए थे, उनको हमने मिक्सी में चला के इसका पाउडर बना लिया है। इनको डाल देते हैं। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे वन फोर चम्मच इलायची पाउडर। अब इनको हम अच्छे से मिला लेते हैं। अब इनको मिलाते हुए हम एक मिनट तक और पका लेंगे।
तो पकाते हुए हमें एक मिनट हो चुका है। badam milk shake बन के तैयार है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। अब हम इसको एक घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पर छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए। आप चाहें तो इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। तो रखे हुए एक घंटा हो चुका है। badam milk shake अच्छे से ठंडा हो चुका है। चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो बहुत ही tasty badam milk shake बन के तैयार है। अगर आप इसे इस तरीके से बनाएंगे तो चाहे बच्चे हों चाहे बड़े, सभी को रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अपने कमेंट हमारे साथ ज़रूर शेयर करें कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। और रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।